बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम इस वीडियो के tutorial के अंदर बेसिकली बात करने जाएंगे how you can create an accordion. What is accordion? Accordion basically HTML CSS के अंदर या वेब पेजेस के अंदर हम लोग इस तरह की एक ड्रॉप डाउन मेन्यू और टेक्स्ट इंफॉर्मेशन बार को कहते हैं, जिसके तहत जब आप एक ऑप्शन पे क्लिक करें तो उसके नीचे टेक्स्ट आ जाए, जब हर पे दोबारा क्लिक करें तो टेक्स्ट गायब हो जाए। इसके आगे प्लस माइनस के आइकॉन्स होंगे और थोड़ी सी एनिमेशन के साथ वो लिस्ट खुल जाएगी, दोबारा क्लिक करेंगे तो लिस्ट बंद हो जाएगी। इसको हम सिंपली अकॉर्ड जबान में accordion कहते हैं, <clears throat> HTML या वेब प्रोग्रामिंग जबान में accordion कहते हैं। तो ये accordion कैसे क्रिएट किया जाता है, क्या उसके लिए बेसिक मुझे CSS और HTML लिखनी पड़ेगी, जिसके तहत जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँ तो क्रिएट हो जाए, ताकि मैं वेबसाइट्स के ऊपर अपने कंपोनेंट्स बड़े मजे से और बड़े तरीके से डिजाइन कर सकूं। तो इस पूरे tutorial के अंदर हम ये सारी चीज़ देखेंगे, तो tutorial के आखिर तक देखिएगा और फिर मुझे अपने फीडबैक में बताइएगा कि आपको कैसा लगा और आपको क्या चीज़ समझ में आई, क्या समझ में नहीं आई। ठीक है, then I will get back to you. चलें तो let's begin.
Okay, so come back to our code. यहाँ पे आके मैं कोड के अंदर आ गया और within this particular code what I did was just did a very
okay जनाब, तो आ जाते हैं अपने कोड के अंदर। अब कोड में आके हम क्या करेंगे, बहुत सिंपल से हमें दो तीन चीज़ें करनी पड़ेंगी। पहले HTML, फिर CSS और साथ साथ उसके जावास्क्रिप्ट। जावास्क्रिप्ट लाजमी है ताकि जो कंटेंट मैं नहीं दिखाना चाह रहा वो हम हाइड करें, जब इस पर क्लिक हो तो ही वो नजर आए। तो ये इवेंट के ऊपर हमें काम करना पड़ेगा, जिसके लिए जावास्क्रिप्ट की भी थोड़ी जरूरत पड़ेगी। तो ये तीनों चीज़ों के ऊपर हम थोड़ी सी तफसील में बात करेंगे और I will show you how you can do that yourself very easily and very quickly. ठीक है, लेट्स बिगिन। आ जाते हैं सबसे पहले बॉडी के अंदर। तो एज you know कि हमें सबसे पहले हम HTML लिखते हैं। HTML लिखने से हमें क्या फ़ायदा मिलता है कि आपके पास थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है कि मैंने करने क्या जाना है। तो HTML के अंदर हमें चार चीज़ें करनी पड़ेंगी। सबसे पहली चीज़ होगी हमारे पास हेडिंग दे देते हैं, ठीक है, H10 my accordion with animation and symbols. ठीक है जी, तो मैंने हेडिंग दे दी, जो भी मर्जी आप हेडिंग देना चाहो। उसके बाद हमारे पास तीन चीज़ें आ जाती हैं। सबसे पहली चीज़ आती है पैराग्राफ टैग। पैराग्राफ टैग, इसमें हम बेसिकली कुछ भी सम टेक्स्ट गो हेयर, कोई भी टेक्स्ट आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो ये इनिशियल हेडिंग और टेक्स्ट हो गया। दिस बेसिकली इंडिकेट्स कि आपके पास शुरू के कंटेंट्स क्या होने चाहिए। उसके बाद फिर अब आ जाते हैं मेन accordion सेल्फ के ऊपर। अब मैं accordion बनाने के लिए एक हम ट्रिक यूज़ करते हैं, उसको हम कहते हैं बटन। सबसे पहले हम बटन बना देंगे। मैं क्लास में बाद में आता हूँ और उसके बाद बटन को बंद किया और इसमें हम ऑप्शन दे देते हैं फॉर एग्जांपल सिलेक्शन वन। ठीक है, ये मेरे पास बटन बन गया। उस बटन के बाद हम इसमें दे देते हैं एक डिव टैग और उस डिव को फिर हम क्या करेंगे कि हम आ जाते हैं क्लास इज इक्वल्स टू और इसके हम पैनल एक क्लास बना दें। ठीक है,
ओके।
Now uh, this is my first, oops, this is my first section of text, um, blah blah blah. ठीक है जनाब, तो ये पहला सेक्शन बन गया, दैट्स इट, इतना हमें करना है। अब बटन जो हमने बनाया था बेसिकली ये होगा कि जो मेन आइकॉन हमने जो accordion दिखाया था, जब मैं उस पर क्लिक करूंगा तो उसका मेन्यू आ जाएगा। तो वो जो क्लिक करने वाला इफेक्ट है वो एक्चुअली मैं बटन के तौर पे काम कर रहा हूँ, और, और मैं अब उसको बट, इस बटन को बेसिकली एक पूरे एक सिंपल से बॉक्स के अंदर हम कन्वर्ट कर देंगे। तो उसके लिए इस बटन की मैं क्लास बना देते हैं ताकि क्लास को हम कन्वर्ट कर सकें किसी भी चीज़ के अंदर, ठीक है, um, या CSS के थ्रू उसको हम किसी भी चीज़ में तब्दील कर सकें। तो बेसिकली ये हमारे पास कोड आ गया accordion बनाने का इन टर्म्स ऑफ HTML। हमने एक बटन बनाया, बटन बनाने के बाद डिव बनाया, डिव के अंदर कंटेंट आ गया, बटन की एक अलग क्लास बनाई, डिव की अलग क्लास बनाई। वो आइडिया ये है कि बटन नजर आएगा, जब मैं बटन पे क्लिक करूंगा तो उसके नीचे कुछ टेक्स्ट डिस्प्ले हो जाएगा, बटन पे दोबारा क्लिक किया तो टेक्स्ट हाइड हो जाएगा, सिंपल एज दैट। इस चीज़ को हम accordion कहते हैं। जब उस पर क्लिक करूँ तो नजर आ जाए, जब उस पर क्लिक करूँ तो गायब हो जाए। अब हमें इसमें दो तीन जितने आपको रखने हैं, बेसिकली आपने इसको आके कॉपी करना है, इसको कॉपी करना है। तो ये सेक्शन वन हो गया, ये सेक्शन टू हो गया, ये सेक्शन टू हो गया, थ्री हो गया, सॉरी इसको थ्री कर लेते हैं मेरा भाई, जल्दी जल्दी जल्दी, ठीक है जनाब। इसको हम कर देते हैं, this is my T H I R D third section, ये हमारे पास यहाँ पर हो जाएगा S E C O N D second section. चलें, तो ये हमारे पास तीन सेक्शन बन गए। अगर आप चाह रहे हैं कि इसका आउटपुट देखना तो इसको हम सेव करके मैं if I click on this one and इसका आउटपुट किधर गया, मेरे पास आ जाना चाहिए, हेयर वी गो। तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके का सेक्शन आ जाएगा। इसको मैं लेफ्ट पे कर देता हूँ, मैं इसको राइट पे कर दिया ताकि थोड़ा सा हमारे पास कंटेंट नज़र आना आपको बेहतर तरीके से शुरू हो जाए। आई थिंक मैं इसको भी उठा के सो कर सकता हूँ यहाँ पे, so that we have more visible content available. Okay, तो ये हमारे पास टेक्स्ट अभी होपफुली बेहतर तरीके से आपको नजर आ रहा होगा। अच्छा जनाब, अब जब ये चीज़ हमने कर दी तो अब now what we need to do is, अब बेसिकली आइडिया वही है कि मेरे पास बटन वन, बटन टू, बटन थ्री, जब बटन वन पे क्लिक करूँ तो ये लाइन नजर आए, बाकी सब चीज़ें हमारे पास गायब हो जाए, और उसके बाद ये बटन टू पे क्लिक करूँ तो नजर आए गायब हो जाए। लेकिन अभी फिलहाल ये सिंपल HTML रहा। हमने कहा ठीक है, कोई मसला नहीं मेरे भाई। सबसे पहले हम आ जाते हैं उसकी CSS के ऊपर, ठीक है। How do we control the CSS? तो CSS को कंट्रोल करने के लिए हम क्या करेंगे, कुछ भी ज़्यादा मुश्किल काम ही नहीं है, ठीक है। सबसे पहले आ जाते हैं, ऐसी इंटरनल CSS ही कर लेते हैं। हेड टैग के अंदर आ गया, मैंने यहाँ पे स्टाइल का टैग दे दिया, S T Y L E style, ठीक है, ताकि मैं इसको यहाँ ही पे कंट्रोल कर सकूँ। ओके, CSS में सबसे पहले हम दे देंगे dot accordion accordion, okay, dot accordion ये वाला मेन बटन है। सबसे पहले बटन की CSS बनाते हैं। ओके, बटन के अंदर हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं यार बटन का जो बैकग्राउंड कलर है सबसे पहले उसको तब्दील करो। ओके, अब यूजुअली हम इसको जो है लाइट ग्रे कर देते हैं, depending on basically what you want to do. मैं लाइट ब्लू कर देता हूँ, कुछ भी आप कलर इसका अपने हिसाब से, अपनी जो थीम दे रहे हैं आप अपनी वेबसाइट को उसके हिसाब से आप सेट कर सकते हैं। जो मेन कंटेंट है उसका जो कलर है फॉर एग्जाम्पल वो हम कर देते हैं थोड़ा सा डार्क कलर, ठीक है। तो ये हमारे पास एक, अ, डार्क कलर आ जाएगा। उसके बाद इसका जो कर्सर आएगा हमारे पास, उसका जो कलर होगा वो हम पॉइंटर कर देते हैं और उसको पॉइंटर कर देते हैं। कर्सर मीन्स जब मेरा कर्सर इस पर मूव हो तो थोड़ा सा वो अपडेट हो जाए। उसके बाद इसमें हम आ जाते हैं पैडिंग के ऊपर। आई थिंक पैडिंग सिंपल फिलहाल वाली दे देते हैं। इसको मैं कर देता हूँ 18 pixels. Now this is something that you can play around with. अब ये सेटिंग्स ऐसी है क्योंकि मैंने एक दफ़ा बनाया हुआ है तो मेरे जहन में एक चीज़ें बैठी हुई है कि मैंने कितनी सेटिंग्स क्या रखनी है, लेकिन you can play with this. 18 pixels का मतलब ये और पैडिंग का मतलब ये कि इस बटन के बाद का जो स्पेस है उसको हम पैडिंग कहते हैं। कंपोनेंट और कंपोनेंट के बाद का स्पेस मैंने डिटेल में मार्जिन के ऊपर बात की हुई है, मैं लिंक आपके आगे पीछे कहीं डाल दूंगा या डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, you can check it out. मैंने CSS की पैडिंग के ऊपर और मार्जिन के ऊपर हमने तफसील में ऑलरेडी बहुत बात की हुई है, मैं वीडियो लिंक डाल दूंगा। लेकिन सिंपल जबान में मार्जिन हम कहते हैं बॉर्डर से स्पेस और पैडिंग कहते हैं कि जो कंपोनेंट बना है उसके अंदर का स्पेस। तो उसको हम 18 पिक्सल्स कह रहे हैं कि जो कंपोनेंट बनेगा वो बिल्कुल अभी देखो एक दूसरे के साथ चिपका हुआ है तो थोड़ा उसके दरमियान में स्पेस आ जाएगा उस पैडिंग की वजह से। तो कंपोनेंट के अंदर का जो स्पेस है ना, कि अगर ये बटन का बॉर्डर, दो बॉर्डर है, उसके दरमियान की स्पेस को कंट्रोल कर रहा है कि उसके बीच में टेक्स्ट आ रहा है वो कितना स्पेस हो, ठीक है। तो ऐसा होगा कि बटन के दरमियान में हमारे पास स्पेस रहेगा तो थोड़ा खुला खुला और अच्छा नजर आएगा हमारे पास। इसी तरीके से हम विड्थ दे देते हैं, कंपोनेंट इटसेल्फ की विड्थ कितनी होनी चाहिए, तो फिलहाल उसको मैं 100% कर देता हूँ, ठीक है। कंट्रोल एस आप करते गए तो now you can see this के अपडेट आपका होता जाएगा। As soon as I press control S, तो होपफुली अब मैं आफ्टर एवरी चेंज मैं एस प्रेस करता हूँ ताकि आपको थोड़ा पता चले। अगेन मैं ब्रैकेट्स यूज़ कर रहा हूँ, इसमें ये लाइव व्यू इनेबल किया हुआ है विद गूगल क्रोम, तो अपडेट आपका लाइव होता जाएगा। वंस वी हैव दैट, उसके बाद टेक्स्ट अलाइन, क्योंकि टेक्स्ट सेंटर में आ गया, इस टेक्स्ट को जो है हम लेफ्ट कर लेते हैं, ठीक है, एंड कंट्रोल एस, तो टेक्स्ट मेरा लेफ्ट पे चला गया, ठीक है जनाब। उसके बाद हम आ जाते हैं बॉर्डर के ऊपर, थोड़ा सा बॉर्डर इसका फजीलत वाला बना देते हैं, तो बॉर्डर को हम नन कर दिया मैंने, कंट्रोल एस किया तो बॉर्डर देखो नन हो गया। सीधे तो अभी मैं बटन को स्टाइल कर रहा हूँ, आप कोई और कंपोनेंट भी यूज़ कर सकते हो, वैसे इसमें कोई इतना इशू नहीं है। आप यहाँ पे एक और डिव बना के, अक्सर जगह पर डिव का tutorial भी आपको मिलेगा, डिव को ये सारी सेटिंग अप्लाई करेंगे तो वो भी इसी तरीके से बिहेव करेगा। डिव के ऊपर भी मैं ऑन क्लिक लगा सकता हूँ, कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, ठीक है। इसको हम थोड़ी सी आउटलाइन दे देते हैं, उस बल्कि आउटलाइन हटा देते हैं, नन कर दिया, ठीक है, ताकि ये चीज़ भी हमारे पास ख़त्म हो गई। और फाइनली इसको हम थोड़ा सा ट्रांजिशन इफेक्ट एनिमेशन जो है वो दे देते हैं। जब इसके ऊपर क्लिक हो तो बटन जो हमारे पास हो 0.4, अ, सेकंड्स की एक थोड़ी सी उसमें ट्रांजिशन इफेक्ट क्रिएट हो जाए। ओके, तो ये मेरे पास अभी ऑब्वियसली कुछ भी नहीं हो रहा है क्योंकि मैंने अभी जावास्क्रिप्ट इसमें दी नहीं है। रिमेंबर जावास्क्रिप्ट के साथ हम इसको बिहेवियर को कंट्रोल करेंगे, क्या करना है क्या नहीं करना। वंस दिस इज डन, अब हमारे पास थोड़ा सा जो, अ, बैकग्राउंड है, अ, वो क्या होना चाहिए कि जब, अ, बैकग्राउंड कलर इस बटन पे मैं क्लिक करूं तो फिर इसका क्या हो, टेक्स्ट का क्या हो। ओके, तो उसके लिए इस accordion से बाहर आ जाते हैं। मैं कह देता हूं एक्टिव, एक बना देते हैं क्लास, ठीक है, और comma dot accordi I O N accordion, I think spelling हमने सही लिखी हुई हो तो accordion control H O V E R hover.
जिसकी क्लास एक्टिव हो और जिस accordion का हवर इफेक्ट हो, उसमें हमने एक ही साइड स्टाइल कर रहे हैं। उसका हम क्या कर रहे हैं, बैकग्राउंड कलर जो होगा, फॉर एग्जांपल मैं डॉलर सी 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 थोड़ा डार्क कर देते हैं। ओके, सेव किया तो सीधे कलर चेंज हो रहा है। पहले ब्लू था, अब कलर हो गया। अगेन मैं डार्क ब्लू भी कर सकता हूँ, फॉर एग्जांपल डार्क सायन कर देते हैं। ओके, तो जैसे सेव करेंगे तो नाउ कलर आपका चेंज हो गया। So this all depends on your theme what you are basically want to follow. तो मेरे पास अगर ये जो थीम चल रही है मैं इसी को ही फॉलो कर गया तो मेरे पास इस तरह से इफेक्ट आ गया। अब इसका मतलब ये हुआ कि जो एक्टिव होगा, जिसकी क्लास एक्टिव होगी, या जो accordion के ऊपर जब मैं हवर करूं तो उसका कलर तब्दील हो जाता है, ताकि थोड़ा पता चले कि भाई क्या चीज़ हम आ, क्या कर रहे हैं। तो थोड़ा सा इफेक्ट्स हैं, again you can add, you can not add up to you. Okay, उसके बाद जो हमारा पैनल है इसकी अब स्टाइलिंग थोड़ी सी कर लेते हैं। तो हमने डॉट पैनल बना दिया, ठीक है। नाउ डॉट पैनल मैंने क्यों लिखा, बेसिकली इसीलिए हमने पैनल लिखा कि रिमेंबर हमने जो HTML बनाई थी accordion क्लास हमारा मेन बटन था और जो डिव टैग था उसको पैनल क्लास दी थी हमने। ओके, तो अब इसकी पैनल की क्लासिंग कर लेते हैं। इस पैनल में हमने आके कहा कि भाईजान तुम्हारी जो पैडिंग है सबसे पहले इसको कंट्रोल करते हैं। इसको पहले एक्स में जीरो कर दिया और एटीन पी एक्स ये डाल दी, ठीक है। अभी अभी इसका बिहेवियर नोट करो, बिल्कुल जीरो यहाँ पर है, ठीक है, और एक्स में और वाई में भी बिल्कुल चिपका हुआ है। तो जैसे हम सेव करेंगे तो सीधे से इसने थोड़ा जंप किया, मीन्स एक्स में बिल्कुल मूव नहीं हुआ, समझो वाई में हमारे पास थोड़ी सी स्पेस आई, तो लेफ्ट से थोड़ा सा इसको मूव हो गया, वह हाइट उतना ही रहा। अगर आप यहाँ भी दे दो, फॉर एग्जाम्पल मैं इधर भी टेन पी एक्स कर देता हूँ। नाउ अगेन रिमेंबर पैडिंग इस टाइम बिल्कुल चिपका हुआ है, जैसे मैं सेव किया देखिए कंटेंट में स्पेस आ गया। तो पैडिंग कंटेंट के दरमियान के स्पेस को डील करता है, मार्जिन कंटेंट से ऊपर दो कंपोनेंट्स के बीच के स्पेस को डील कर रहा था, depending how basically you want to work with. अब अगेन ये सारा लुक एंड फील का बिहेवियर है, आपके ऊपर है कि आप इसको कैसे बिहेव करना चाह रहे हैं। You can have it as a five pixels, ठीक है, ताकि um, थोड़ा सा स्पेस रहे, बिल्कुल चिपका हुआ ना हो। अपनी पर्सनल प्रेफरेंसेस के ऊपर होता है, हर डिज़ाइनर का, हर डेवलपर का एक अपना बिहेवियर होता है, ठीक है। तो हमने वाइट कर दिया इसको। टेक्स्ट मेरे पास फॉर एग्जांपल बैकग्राउंड जो कलर था वो वाइट ही रहे, जो अभी ऐसे अगर कुछ और हो, ठीक है। डिस्प्ले इसको हम हटा के नन कर देते हैं ताकि इसका जो ब्लॉक बिहेवियर हम ख़त्म कर दें। और ओवरफ्लो जो है असल में अब जो चीज़ होगी वो ये वाली होगी, हिडन, उप्स, ठीक है, control S H I double D N hidden, ठीक है, कंट्रोल एस। तो now you can see this के टेक्स्ट हमारा हिडन हो गया। अब ओवरफ्लो, क्योंकि हमने डिस्प्ले नन करके ओवरफ्लो को हिडन कर दिया कि अगर टेक्स्ट अपने कंपोनेंट से बाहर जा रहा है तो उसकी फिलहाल ओवरफ्लो को हाइड कर दो, उस कंटेंट को हाइड कर दो। अब CSS से, सॉरी जावास्क्रिप्ट से हम इस चीज़ को कंट्रोल करेंगे कि जैसे मैं इस पर क्लिक करूं तो समझो बेसिकली इसको विजिबल कर दो। ओके, तो यहाँ से इनिशियली हमने उसको हाइड कर दिया, जिसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा मुझे पहले उसको विजिबल करना है। ओके, तो अब आ जाते हैं आगे बढ़ने से पहले जावास्क्रिप्ट ऐड करने के लिए। जावास्क्रिप्ट यूजुअली फिर हम एंड में ऐड करते हैं, बॉडी से पहले या बॉडी के अंदर, depending basically how you want to do it. Usually मैं इसको बॉडी के बाद ही रखता हूँ, ठीक है। स्क्रिप्ट और इसका हम टाइप दे देते हैं और इसको मैं दे देता हूँ text slash JavaScript, so that browsers knows कि मैं जावास्क्रिप्ट लिखने जा रहा हूँ।
चलें जी, तो ये मेरे पास स्क्रिप्ट का टैग आ गया। अब क्या करना है, अब बेसिकली हमने सबसे पहले तो स्क्रिप्ट लिखना है variable, for example accordion is equals to document dot get elements by class name, ठीक, और क्लास नेम होगा हमारा accordion, accordion. ओके, अब सबसे पहले बेसिकली हमें करना क्या है कि मैंने पता करना है कि यार ये जो क्लास, um, जो डॉक्यूमेंट बनाया है इसमें वो क्लास ले आओ जिसका नाम accordion है। तो उसके लिए हम जावास्क्रिप्ट का कोड यूज़ करते हैं डॉम मॉडल के तहत, get elements E L E M E N elements by class name. अब सही आया, right, get elements by class name. और मैं वही कहूँ नाम क्यों नहीं आ रहा, कहीं ना कहीं गलत लिखा हुआ था। So get elements by class name, get elements by class name ये कि वो एलिमेंट ले आओ जिसका क्लास नेम accordion हो, जिसका क्लास नेम accordion हो वो वाला बटन ये ढूंढ के ले आओ। तो HTML में जाओ, जहाँ कहीं क्लास का नाम accordion है वो वाली क्लास उठा के ले आओ। तो ये तीनों कंपोनेंट मेरे पास इस वेरिएबल के अंदर आ जाएंगे। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, यही जावास्क्रिप्ट का सबसे ज़्यादा ताकतवर चीज़ है। फिर एक और वेरिएबल आई बना दिया फिलहाल हमने यहाँ पे, ठीक है, मैंने स्क्रिप्ट रखा हुआ था। अब हम करेंगे फॉर का एक लूप, ठीक है, और लूप हमने क्या करना है, फॉर लूप ये करना है कि जब आई की वैल्यू ज़ीरो हो, आई लेस देन, क्योंकि एक से ज़्यादा हमारे पास accordion है, तो मैं अब लूप करूंगा और चेक करूंगा कि मैं किस accordion के अंदर हम काम कर रहे हैं। तो accordion डॉट लेंथ के टाइम्स पिक, चलो ताकि पिक किया जाए कि यार मैंने किस बटन पे क्लिक किया। हो सकता है तीन बनाए, हो सकता है दस बनाए हो, तो हर किसी पे या तो आप अलग अलग इवेंट लिखो या लूप लगा दो। लूप से क्या होगा कि जब मैंने यहाँ से accordion गेट किया, अब मैंने तो ये सारे accordion आ जाएंगे। अब मैं गेट करूंगा कि यार किस accordion पे हजरत अंग्रेज ने या मैंने क्लिक किया हुआ। जब मैं इस पर क्लिक करूंगा तो उसके फिर इवेंट को तुम ड्राइव करो। तो इससे क्या होगा कि बहुत छोटा सा कोड हो जाएगा, वरना आपको अगर दस हैं तो दस दफ़ा ही ऑन क्लिक लिखना पड़ेगा। बीस हो गए फॉर एग्जाम्पल किसी वेबसाइट के अंदर तो बीस क्लिक करने पड़ेंगे। लेकिन लूप से क्या होगा कि एक ही लूप हो। अब आप यहाँ से कंपोनेंट्स बढ़ाते जाओ, सबके ऊपर वो उतना ही लूप काम करेगा। तो लूप से हमने क्या किया कि I is equal to zero किया, आई लेस देन लेंथ, जितने भी यहाँ से accordions आई हैं उसकी less than equal to length की तरफ जाओ और सिंपली लूप को फिर आई हमने प्लस प्लस कर दिया, डन। तो सिंपल सा एक फॉर लूप बना दिया भाईजान। इस फॉर लूप के अंदर हमने कहा कि जो accordion आपने लिया उसके पहला वाला आइकॉन उठाओ, तो जो जीरो इंडेक्स पे accordion है पहले तो उसको उठाओ, डॉट ऐड इवेंट लिसनर उसको ऐड करो, ठीक है, और इस इवेंट लिसनर को आप क्या करो, क्लिक करो, जो भी इवेंट आप अप्लाई करना चाह रहे हो। और फिर इसको आपने एक फंक्शन रन टाइम जिसे फंक्शन हम कहते हैं वो क्रिएट कर दिया, ये चीज़ आई, ठीक है, फंक्शन बना दिया। ओके, अब फंक्शन बनाने के लिए हमें पता है कि उसकी बॉडी भी होना हमारे पास लाजमी है, तो ये चीज़ हमने इस तरीके से कर दी। अब इसमें हमने क्या किया, एक रन टाइम के ऊपर एक ऑब्जेक्ट्स कॉल किए कि जिसके ऊपर मैंने जो, जितने भी क्लासेस हैं वो क्लासेस ले आओ, हर क्लास के ऊपर पहले तो इवेंट लगाओ और फिर चेक करो कि कौन सा इवेंट एग्जीक्यूट हुआ है। तो हमने जीरो इंडेक्स पे जो कंपोनेंट आया हमारे पास जीरो इंडेक्स वाला, उसको रीड किया, ऐड इवेंट लिसनर लगाया, उसका क्लिक उठा के उस पर क्लिक इवेंट आया, उसका रन टाइम पे हमने एक फंक्शन बना दिया, ठीक है। अब रिमेंबर मैं ब्रैकेट्स एंड क्लोज ब्रैकेट्स एक साथ देने का आदी हूँ, मैंने एक साथ देता गया हूँ, इसीलिए मेरे होपफुली प्रॉब्लम आगे नहीं होगी। फॉर लूप का मैंने ब्रैकेट ऑलरेडी दिया, अगर आपकी ज़रूरत पड़े तो कमेंट्स दे दो एंड ऑफ फॉर लूप। अगर आप कमेंट्स नहीं देना चाह रहे आपकी मर्जी। इसके बाद जब मैंने accordion ये वाला ब्रैकेट बनाया तो उसको भी मैंने पहले बना के क्लोज किया, फिर ऑन क्लिक फंक्शन के दो ब्रैकेट्स बना के क्लोज किए, फिर इसका स्क्वायर ब्रैकेट्स बना के क्लोज किया, ताकि मेरे पास आगे की तरफ से कोई ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। But just be careful with these things as well, sometimes ये बहुत बुरी तरह तंग कर लेती हैं। अब जब ये आ गया तो अब बेसिकली मैं रन टाइम फंक्शन डिफाइन कर रहा हूँ। तो रन टाइम के अंदर मैं क्या करूँगा, this dot class list dot toggle, oops T O double G L E toggle करो, क्या करो, bracket start bracket close class, oops, और इसको आई थिंक कमेंट्स में इन्वर्टेड कोटेशंस के अंदर देना होगा, एक्टिव कर दो, ठीक है। क्लास लिस्ट उठाओ, टॉगल करके उसको एक्टिव वाली क्लास लिस्ट उठाओ। टॉगल का मतलब ये है कि जो accordion दी उसको उठा के आप एक्टिव कर दो। एक्टिव करने के बाद जो है हम अब इसके अंदर कोड को कंटिन्यू करते हुए लिखेंगे कि क्योंकि टॉगल इफेक्ट देना है कि हाइड और शो का, कि जिसको जो एक्टिव है उसको हाइड शो करो, बाकियों को हाइड करो, जिस पे मैं क्लिक कर रहा हूँ उसको एक्टिव स्टेटस में कन्वर्ट कर दो। ओके, गॉट समझ कि जब मैंने क्लिक किया तो एक्टिव हो जाए, एक्टिव होकर उसका कंटेंट शो हो जाए, फिर दोबारा क्लिक किया तो उसको फिर टॉगल इफेक्ट हो ऑन ऑफ, तो वो फिर हाइड हो जाए। क्लिक से ऑन हुआ, क्लिक से ऑफ हुआ, एक ही चीज़ से दोनों चीज़ें हमें करनी है।
आ, इसी चीज़ को कंटिन्यू करने के लिए अब आ, हम आ जाते हैं variable panel is equals to this में जाओ और एक और उठाओ अभी नेक्स्ट एलिमेंट सिबलिंग्स, ओके, और फिर मैं अभी एक्सप्लेन करता हूँ कि मैं इसमें क्या करने जा रहा हूँ या ये करता क्या, ठीक है। फिर हम लिख देंगे panel dot style dot display, oops sorry dis dis P L A Y play, ठीक है जनाब। और डिस्प्ले को करने के बाद जो है वो इज ट्रिपल इक्वल्स टू आप कर दो B L O C K block, और if panel is display is equals to block bracket start bracket close, ठीक है। और फिर यहाँ पे आ जाते हैं panel dot style dot D I S display, ठीक है, I think that should do the trick, is equals to N O N E none, okay. और फिर इसके एल्स में चले जाते हैं। मैं भी अगेन एक्सप्लेन करता हूँ कि हम कर क्या रहे हैं। एक्सप्लेन एल्स में आ गए, अब सॉरी एक्सप्लेन एल्स में नहीं, सिंपली एल्स में आ गए। इफ़ के हम पैनल पे चले गए, panel dot S T Y L E style
डॉट डिस्प्ले फिर is equals to block, B L O C K block, जेपा। ठीक है जनाब, I think that should do the trick. और ये वो वाला main on click event listener, नहीं, हाँ इसके ऊपर सेमी कॉलन आएगा। ओके, तो एंड में सेमी कॉलन ज़रूर दिया, एंड ऑफ फॉर लूप के बाद ये वाली चीज़, इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। ये वो वाला ब्रैकेट के बाद था जो हमने this dot add event listener के बाद हमने दिया हुआ था। ठीक है, अब हमने क्या किया, एक सिंपल सा वेरिएबल बनाया, panel this dot element siblings. तो जो करंट एलिमेंट पे मैंने क्लिक किया हुआ उसकी सिबलिंग्स ले आओ, उस सिबलिंग्स में जाके आप चेक करो कि उसकी डिस्प्ले के अंदर क्या वो ब्लॉक्स है। अगर ब्लॉक्स है, आ, उसका जो स्टाइल है, CSS का स्टाइल, अगर करंटली उसके ऊपर ब्लॉक्स वाला अप्लाई किया हुआ है तो उसको आप नन कर दो। नन से क्या होगा, हाइड हो जाएगा। जब हाइड हम कर देंगे चीज़ खत्म हो गई। अगर वो ब्लॉक नहीं है तो एल्स में जाके उसका डिस्प्ले ब्लॉक कर दो। इससे क्या होगा, कंपोनेंट आपका जो है वो डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगा। तो रिमेंबर, अब यहाँ पे फॉर एग्जांपल हमने डिस्प्ले नन किया हुआ है, नन से वो हाइड हो गया। अब मैं जब क्लिक करूंगा इस पे तो इसका स्टाइल में तब्दील करना चाहूंगा using CSS, simple as that. तो उसके लिए हमने जावास्क्रिप्ट का ये सारा कोड लिखा कि भाई जिस चीज़ के ऊपर मैंने क्लिक किया उसकी CSS ले आओ। जी, अब क्योंकि एक से ज़्यादा कंपोनेंट्स हैं तो उसको हमने लूप लगा लिया कि पहले को चेक करो, दूसरे को करो, तीसरे को करो, यूजिंग दिस लूप। उसमें फिर अगर पहला है उसका ऐड इवेंट लिसनर किया, उस पर इवेंट लिसनर डायनामिकली ऐड करो, क्लिक करो और फंक्शन बनाओ। क्लिक जब हो तो ये वाला फंक्शन हमारे पास एग्जीक्यूट होगा। इस फंक्शन के कोड के अंदर हमने क्या लिखा कि पैनल की जो सिबलिंग है वो ले आओ, ठीक है, क्योंकि ये बटन है, बटन के सिबलिंग आ गई, इसकी सिबलिंग ले आओ। सिबलिंग में आने के बाद उसका स्टेटस चेक करो, क्या वो ब्लॉक है। अगर ब्लॉक है तो ठीक है, अगर नहीं है तो उसको, अगर सॉरी ब्लॉक है तो उसको नन कर दो ताकि हाइड हो जाए, और अगर ब्लॉक नहीं है तो एल्स में जाके उसका स्टेटस ब्लॉक कर दो आप। तो जब ब्लॉक होगा तो कंपोनेंट नजर आएगा, जब नन होगा तो डिस्प्ले गायब हो जाएगा। तो hopefully this should do little bit of trick for us. Okay, so if I come here, see this, ये हमारे पास काम करना लग गया। अगर ये चीज़ काम कर रही है, ज़बरदस्त काम हो गया। Okay, that's all it takes. और ये कोड जो है ना, ज़रूरी नहीं कि आप accordion के ऊपर लगाओ, ये आप बहुत सारी चीज़ों के ऊपर लगा सकते हो, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन के ऊपर कि अगर कोई बटन पे मैं क्लिक करूं तो उससे पहले इन्फॉर्मेशन नहीं थी, अब वो इन्फॉर्मेशन आ जाए, हेल्प इन्फॉर्मेशन आ जाए, किसी भी तर्ज के ऊपर आप लगा सकते हो। ठीक है, इस वक्त बहुत सिंपल ज़बान में ये हमारे पास बेसिक काम कंप्लीट हो गया। सिंपल सा ये सी जावास्क्रिप्ट का कोड था, इसको आप स्क्रीनशॉट लेके ये कोड का अगर डुप्लीकेट करेंगे तो इंशाल्लाह सारा काम आपका ओके हो जाएगा। थोड़ी सी अब इसमें हम ज़रा अंग्रेजी और करते हैं, एनिमेशन इफेक्ट्स ऐड कर देते हैं। ठीक है, एनिमेशन इफेक्ट्स करने के लिए हम क्या करेंगे कि जब मैं इस पर क्लिक करूं तो थोड़ा सा स्लाइड होके नीचे और स्लाइड होके ऊपर चला जाए। ये ज़रूरी भी नहीं है, डिपेंडिंग ऑन, क्योंकि आप करना क्या चाह रहे हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन आजकल ये चीज़ बहुत कॉमनली इस्तेमाल की जा रही है, तो let's do it. To do that basically हम क्या करेंगे, पैनल के अंदर आ जाएंगे। ठीक है, पैनल में आने के बाद, क्योंकि मैं पैनल ये वाला इफेक्ट है ना, इस पर एनिमेशन लगाना चाह रहा हूँ, तो पैनल में हमने बैटिंग दी हुई थी, बैकग्राउंड कलर दिया हुआ था, डिस्प्ले ऑलरेडी हमने किया हुआ था, और अब जो है इसमें हमने ओवरफ्लो जो था वो ऑलरेडी हिडन किया हुआ था। यहाँ पे हम इसका एक मैक्सिमम हाइट दे देंगे ताकि कितनी जाए, और वो उसको फॉर एग्जांपल हम फिलहाल ज़ीरो करते हैं। ओके, उसके बाद इसमें भी हम ट्रांजिशन इफेक्ट लगा देंगे, ठीक है। ट्रांजिशन इफेक्ट लगाया maximum dash H E I G H T height, ठीक है, इसीलिए ये वाली प्रॉपर्टी लगाना लाजमी थी। तो वो यहाँ से उठाएगा कि जितनी हाइट है, क्योंकि उतनी दफ़ा वो ट्रांजिशन करके इफेक्ट चला जाए। जीरो से मीन्स कि जितना कंटेंट है उतना वो बड़ा नजर आएगा। एक लाइन है तो एक लाइन है, दस लाइनें कर देंगे तो ऑटोमेटिकली दस लाइनों जितना कंटेंट आ जाएगा। तो मैक्सिमम हाइट जीरो कर दी मीन्स डिफॉल्ट हो गई। डिफॉल्ट होगी तो डिफॉल्ट हाइट उठाओ जीरो पॉइंट टू सेकेंड्स की, उसमें ये जो ट्रांजिशन इफेक्ट है वो वाली हो, और जो बिहेवियर है तो वो हमने दे दिया ईज डैश आउट का, ठीक है, ईज आउट का हमने इसमें बिहेवियर डाल दिया। अब इसमें क्या होगा, कंट्रोल एस, तो you would note के थोड़ा सा इसमें हमारे पास ये गड़बड़ होने शुरू हो गई, लेकिन वो आ गया। अब इसमें I think एक और चीज़ रहती है, वो क्या चीज़ रहती है कि हम इसकी जो CSS है उस पर जावास्क्रिप्ट है उस पर चले जाते हैं, ठीक है। बट you get this के बिहेवियर थोड़ा अप्लाई हो गया, लेकिन अब इस बिहेवियर को हमें मॉडिफाई करना है। Okay, let me just go inside panel siblings and maximum height. I think अब मुझे इसमें जो है ना get element by the accordion for I Z zero account, ये भी सही था। ओके, और करते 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 I think अब हमें जो पैनल है ना उसका यहाँ पे कंटेंट तब्दील करना है। इस वाले की जगह पे अब मुझे बेसिकली कंट्रोल सी, मैं यहाँ पे आके कंट्रोल वी कर देता हूँ, और ये जो इफ़ लगाया हुआ था, ओके, और इस इफ़ को मैं फ़िलहाल कर देता हूँ कमेंट, कंट्रोल एस, ओके। और पैनल डिस्प्ले की जगह पे हम आ जाता है पैनल स्प्लाइट डिस्प्ले, क्योंकि अब मुझे ज़रूरत नहीं है। अब मैं यहाँ पे लगा देता हूँ मैक्सिमम हाइट का, ठीक है, maximum height triple equals to already zero है, राइट। मैक्सिमम हाइट, अगर उसकी मैक्सिमम हाइट है तो आप क्या करो कि panel style maximum height is equals to null कर देते हैं, ये चीज़, ठीक है। और फिर इसी को मैंने करता हूँ panel style style maximum, again मैं एक दफ़ा बना लूँ तो फिर आपको मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर देते हैं। मैक्सिमम हाइट क्या कर दूँ, और अब जो होगा हमारे पास panel P N E L panel dot scroll S C R O double L H E I G H T scroll height मेरे पास लिखा हुआ है प्लस ब्रैकेट्स में पी एक्स, ठीक है। Let me just see this, it's not working. Okay, तो अभी हमने बेसिकली क्या किया कि मैंने प्रीवियस वाली इफ एल्स हटाई थी, क्योंकि प्रीवियस इफ एल्स जो थी वो ब्लॉक को डिस्प्ले कर रही थी, ब्लॉक को हाइड कर रही थी, तो उसमें एनिमेशन इफेक्ट नहीं था। एनिमेशन इफेक्ट देने के लिए ना हमने उसको थोड़ा सा कोड को चेंज किया, तो ये दो चीज़ें दो अलग अलग आ गई। अगर आपको एनिमेशन की जरूरत नहीं है तो you can use this first code, इस this is for example without animation, और फॉर एनिमेशन जो है विथ एनिमेशन अब आपको ये वाला देना पड़ेगा। इसमें हमने क्या किया, panel style maximum height, maximum height दे दी पैरामीटर के, यार अब डिस्प्ले नहीं उठाओ, अब एक्चुअली आपने मैक्सिमम हाइट उठानी है। अगर वो जीरो है तो उसको नल कर दो, और या कुछ और है तो नल, उसको नल कर दो, और अगर नल नहीं है, जीरो नहीं है, तो बेसिकली क्या करना, इफ दिस इज नल, अगर ये नल है तो यहाँ पे आ जाओ, अगर फॉल्स होती है तो आके उसको ये वैल्यूज यहाँ पे सेट कर दो। उल्टा बोल गया, ठीक है। तो अब बेसिकली करना ये कि मैक्सिमम हाइट आके हमने पैनल को चेक करनी है कि मैक्सिमम हाइट कितनी है। Check panel style dot maximum height, अगर यहाँ से कुछ ना कुछ हाइट रिटर्न हो रही तो कंडीशन ट्रू होगी, कुछ रिटर्न हो रही है तो उसको उठा के नल कर दो, अगर कुछ भी रिटर्न नहीं हो रही तो basically maximum height panel style maximum height जाके पैनल की ही स्क्रॉल हाइट को आप पिक्सल्स में कन्वर्ट करके इस्तेमाल करो। तो जितनी भी इसमें स्क्रॉल हाइट होगी, जो बाय डिफॉल्ट एक प्रॉपर्टी आ रही है डिपेंडिंग ऑन कंटेंट, जितना उसमें कंटेंट है वो स्क्रॉल हाइट डिफॉल्ट में आ रही होती है, हमें देने की जरूरत नहीं, आप दे भी सकते हैं, हमने दी नहीं भी। तो स्क्रॉल हाइट उठाओ, क्योंकि जितना कंटेंट होगा उस हिसाब से ऑटोमेटिकली हर पैनल आपको खुद ही एडजस्ट हो जाएगा, इंडिविजुअली आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मीन्स के यहाँ पे जैसे हमारे पास है ना किसी में, अब जैसे ये मैं कर रहा हूँ स्क्रॉल हाइट है, तो ये स्क्रॉल बार ऑटोमेटिकली आया था, जितना मैं कंटेंट बढ़ाता जाऊँगा स्क्रॉल हाइट बढ़ती जाएगी। तो यहाँ पे वो चीज़ हम कर रहे हैं कि इसमें जितना स्क्रॉल है वो उठाओ और वो डालते जाओ, बस ये किया, कंट्रोल एस किया, यहाँ पर आए and see this still not working. क्यों वर्क नहीं कर रहा, आप CSS आके चेक करते हैं। अच्छा सॉरी, एक मिस्टेक, डिस्प्ले नन, डिस्प्ले हमने किया हुआ है नन, तो अभी हाइड किया हुआ है और हमने उसको कंट्रोल यहाँ से करना था, लेकिन इसको मैं ऑलरेडी कमेंट कर चुका हूँ, तो यहाँ से भी मेरे पास होगा ना, इस डिस्प्ले को भी मैं हटा देता हूँ। अब ये डिस्प्ले की भी मेरे पास जरूरत नहीं, जो ही डिस्प्ले हटाया, ओ, अब ये फिर गड़बड़ हो गई, गड़बड़ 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 गड़बड़। ओके, अब यहाँ पे आई थिंक जो मुझे नजर आ रहा है, ओके पैडिंग पैडिंग पैडिंग, ठीक है, मैंने जो शुरू में किया था पैडिंग जीरो रखी हुई थी। पैडिंग का मतलब ये कि there is still small number out of space, remember height हमने जीरो की हुई है, तो वो पांच पिक्सल्स का स्पेस उठा रहा है। अगर मैं इसको भी फॉर एग्जाम्पल जीरो कंसिडर करके सेव करूँ, now it's gone, now if I click it here we go, ठीक है। तो अब थोड़ी सी हमने पैडिंग जीरो कर दी, प्रीवियस कोड जो पहले सिंपल क्लिक में पैडिंग फिफ्टीन दी और डिस्प्ले हिडन था, अब हमने तब्दीली क्या की, पैडिंग जीरो कर दी, डिस्प्ले हटा दिया, मैक्सिमम हाइट का पैरामीटर देके ट्रांजिशन इफेक्ट में हमने मैक्सिमम हाइट ऐड कर दी और ईज आउट का इफेक्ट ऐड कर दिया पैनल के अंदर, ठीक है। तो इसकी वजह से अब सीधे ये हमारे पास पैनल्स आ गए, बड़े ज़बरदस्त। क्लिक किया, हाइट डिस्प्ले और ख़त्म हो रहा है। अब जितना कंटेंट बढ़ता जाएगा बेसिकली उस हिसाब से उतना बड़ा हमारे पास पैनल आता जाएगा। सो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसमें उठाऊँ, अब सॉरी इसको उठाते हैं हम और control C, control V, control V, control V, control V, इसको हम एस कर देते हैं और इसको मैं दे देता हूँ सॉरी बी आर, ठीक है। इधर भी आके हम दे देते हैं बी आर और इधर भी आके हम दे देते हैं बी आर. तो now if I come here refresh किया तो सीधे ये लाइन बड़ी हो गई, ये छोटा वाला था ये ऑटोमेटिकली पूरा बड़ा हो गया, तो मुझे और कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ी। तो यहाँ पे एडवांटेज ये मिला, थोड़ा सा कोड डायनामिक हो गया और ये स्क्रिप्ट के तहत अब वो ऑटोमेटिकली इसकी स्क्रॉल हाइट उठाएगा, उसके पी एक्स ऐड कर देगा ताकि पिक्सल फॉर्म में कोई हमारे पास एरर ना आए। तो जिस एक लाइन होगी तो एक लाइन आ रहा है, तीन लाइनें कर दी तो तीन लाइन आ गया, ऑटोमेटिकली कोड हमारे पास कंप्लीट हो रहा है। उम्मीद है यहाँ तक चीज़ आपको समझ में आई होगी। So don't leave, forget to leave your comments behind. और अगर पूरा वीडियो देखा है आपने, बहुत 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 शुक्रिया। सब्सक्राइब करो, सबसे पहले तो सब्सक्राइब करो, फिर आगे बात करते हैं। सब्सक्राइब करो, kindly hit that bell icon, ताकि फिर हम अपने इस जो है ना रिलेशंस को कंटिन्यू कर सकें। Follow me along and I will be uploading your videos regularly and we will be talking more about this tutorials. Thank you very much for watching. See you around. Fi amanillah.